नई दिल्ली। अफ्रीकी देशों की पांच दिवसीय यात्रा पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रवांडा पहुंचे, जहां एयरपोर्ट पर उनकी अगवानी करने रवांडा के राष्ट्रपति पाउल कागमे खुद पहुंचे। रवांडा में पीएम मोदी को गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। पीएम मोदी की दो दिवसीय रवांडा यात्रा अपने आप में महत्वपूर्ण है। बता दें कि नरेंद्र मोदी देश के पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो इस पूर्वी अफ्रीकी देश के दौरे पर पहुंचे हैं। रवांडा अफ्रीका की तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। इस दौरान पीएम मोदी रवांडा को बेहद खास तोहफा भी देने जा रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब किगली में भारतीय समुदाय के लोगों से मिले तो उनका जोरदार तरीके से स्वागत किया गया। लोगों में पीएम मोदी के प्रति दीवानगी साफ नजर आई। इतना ही नहीं, वहां मौजूद लोग मोदी-मोदी के नारे भी लगा रहे थे। पीएम मोदी ने यहां भारतीय समुदाय के सदस्यों को भी संबोधित किया। इससे पहले पीएम मोदी वहां के राष्ट्रपति से मिले, जिसके बाद दोनों देशों के बीच कई समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। राष्ट्रपति कागमे के साथ बातचीत के बाद मोदी ने घोषणा की कि भारत जल्द रवांडा में अपना दूतावास खोलेगा। दोनों देशों ने चमड़ा एवं इससे संबंधित क्षेत्रों और कृषि अनुसंधान के क्षेत्र में समझौतों पर हस्ताक्षर किए। मंगलवार को पीएम मोदी रवांडा से युगांडा के लिए रवाना हो जाएंगे। प्रधानमंत्री 25 जुलाई को दक्षिण अफ्रीका पहुंचेंगे, जहां वह ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका ब्रिक्स के सदस्य देश हैं।